mukhtar ansari का जनाधार है यहाँ पे, वो यहाँ पे गरीबों के मसीहा हैं, लेकिन हाँ वे बीच में नहीं रहते हैं। ये मेरी एक बड़ी आलोचना है कि वो लोगों के बीच में नहीं रहते।
सारे यहाँ से जीत घर कर गए हैं और तब से वो जेले में।
अगर दूसरी पार्टी को भी देंगे वोट तो भी मानने वाले नहीं है कि चमड़ा दे ले आओ ना दे ले आओ।
जैसे मिल हुई, यूपी स्पिनिंग मिल हुई, सब बंद है ना।
ये गुना हुई तौले ला कोनो विकास।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संतोष और आप देख रहे हैं Soul up hindi. दोस्तों, चुनावी चर्चा, चुनावी यात्रा के दौरान हम आ चुके हैं Mau विधानसभा क्षेत्र में, जहां के विधायक हैं mukhtar ansari जी, और यहां के जो एक दलित बस्ती है वहां पे आए हैं और इन लोगों का विचार जानेंगे कि क्या है इनका विचार 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर।
आ यहाँ तो दोहरी पराती
तो आइए, अ, चाचा जी बताइए, अ, का नाम पड़ी आपका?
मेरा नाम बासदेव राम है।
जी।
हाँ।
तो ये बताएं कि 2022 का जो चुनाव होने वाला है, विधानसभा चुनाव, तो क्या आपके विचार हैं? कौन सी पार्टी आए आ रही है, कौन सी, अ, आएगी तो विकास करेगी, कुछ मन में आपके?
भाई पहले से तो जो है चार बार जो है mukhtar ansari यहाँ से जीत घर कर गए हैं और तब से वो जेले में हैं और बा-, को हमारे क्षेत्र का समझिए कोई विकास हुआ नहीं। तो हम का आगे बताएं आगे। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अब मान लीजिए यहाँ पर भाजपा का तो कभी खाता ही नहीं खुला, लेकिन अब वो आएगी पार्टी तो देखा जाएगा, लेकिन यहाँ का जो है Mau से तो कभी जीत नहीं पाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो है मोहम्मडनों का जो है मुसलमानों का जो है आबादी सबसे ज़्यादा है और वोट जो है वो बंट जाता है।
पांच बार विधायक रह चुके हैं।
हाँ, पांच बार विधायक रहे हैं भाई। अब mukhtar ansari इस बार अगर जो आएंगे तो हो सकता है कि ज़्यादातर लोग जो उनको जितावें।
तो क्या विकास के, अ, लिए क्या मांग रहेगी आपकी कि नहीं, आ, अगर कोई भी पार्टी आए तो आपको क्या विकास चाहिए गांव के लिए?
अरे भाई हमारे तो विकास है, हमारे गांव में स्कूल नहीं है, मोहल्ले में हमारी स्कूल नहीं है, कोई रोजगार यहाँ पर नहीं है, सड़क जो है बिल्कुल टूटी फूटी सड़क है, रास्ता भी नहीं है।
अरे कह दे कि वोट देवे नौ सौ पुर जाइले।
अच्छा, हम लोगों का जो है सेंटर जो है यहाँ पर होना चाहिए।
देखे देखल जाई कि जे विकास करे वाला रही ओके वोट दिहल जाई, आ जे ना देवे ओ जे ना देवे वाला रही ओकर ना विकास ना करे वाला रही ओके ना दिहल
तब वो मतलब आपके लगल कि पाँच सा, जब पाँच साल में विकास भयल तो आगे भी होई
ना ही उ तो ना होई आगे, अब दूसर पार्टी के देखल जाई।
अच्छा, एक बार हो गया, अब दूसरी पार्टी को।
हाँ हाँ।
अब विकास तो जौन सत्ता पार्टी में बैठे लोग हैं वही विकास देते हैं। आ एगो निर्दल आ चाहे एगो वैसे सभासद चाहे सांसद जीत के जाता है तो क्या विकास करेगा? वो तो अपना जेल में उनको बंद है जेल में।
नहीं तो जो उसका निधि आता है वो तो निधि तो खर्च कर
हाँ तो निधि निधि जो आता है वो अपना खर्च करते हैं, जहाँ तक होता है वो अपना करते हैं, धरते हैं।
यहाँ नहीं कर रहे हैं।
यहाँ कुछ नहीं हो रहा है।
जी। यहाँ पे मतलब आपका कहना है कि विकास नहीं हुआ, तो अ, 2022 विधानसभा चुनाव में तो का क्या विचार है, अ, किस पार्टी को आप सपोर्ट करेंगे?
अब पार्टी तो हम लोगों की वही है, बसपा रही है पहले से। अगर दूसरी पार्टी को भी देंगे वोट तो भी मानने वाले नहीं है कि चमड़ा दिले सो कि ना दिले सो। हाँ तो ए पर जौन बा कि अब वो तो समय अनुसार जौन यहाँ से जो पर आएगा कैंडिडेट, उसको जो है देखा जाएगा, परखा जाएगा कि अच्छा है कि नहीं है, उसके बाद ना उसका चुनाव किया जाएगा। अभी।
तो क्या विचार, कुछ मूड मिजाज बन रहा है कि नहीं इस पार्टी को देखेंगे, क्योंकि पांच बार से विधायक हैं अ, बसपा से mukhtar ansari जी।
अब देखिए, ऐसा है कि हम कुछ नहीं बता पाएंगे क्योंकि हम लोग वोट देते देते बूढ़े हो चुके हैं और होते जा रहे हैं। अब जो आएगा तो आगे देखा जाएगा सर।
तो कुछ बदलाव नहीं दिखा? अभी बूढ़े हो गए हैं आप, तो तब से और आज में कुछ बदलाव नहीं दिखा?
तो बदलाव तो मैं तो कह रहा हूँ कि आएगा बाईस जब चुनाव तो बदलाव किया जाएगा।
नहीं नहीं, आपके समझ से मतलब विकास के लिए, जो विकास के माध्यम से कुछ बदलाव नहीं दिखाई दिया?
हाँ, बदलाव हुआ है विकास के बाद कुछ न कुछ। देखिए गांव में जैसे कि आवास दिए हैं, ये क्या बोलते हैं, शौचालय दिए हैं, ऐसे कुछ जो हुआ है तो हम तो कह रहे हैं कि हुआ है। लेकिन ये है कि पानी की व्यवस्था नहीं है, लाइन बिजली भी बहुत कम आठ दस घंटा रहती है, सड़क खड़ंजा टूटा फूटा हुआ है, यही तो है विकास।
आने जाने में दिक्कत। बेरोजगारी के संबंध में मेरा ये विचार है कि इस समय जो है लॉकडाउन की वजह से बेरोज़गारी दर बढ़ी है और गांव में जो है बेरोज़गारों की संख्या ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जो युवा बाहर थे वो बा, बाहर से वापस आए हैं, तो खेती बाड़ी भी नहीं है कि वो खेतों में काम करेंगे। और इस समय तो खेत का ऐसी सिचुएशन है कि हमारे यहाँ जो एक बार खेत लगाया जाता है तो चार महीने लोग बैठ जाते हैं। गेहूँ और धान की खेती होती है, तो बीच में क्या करें, इसके लिए जो है बड़ी समस्याएं हैं। छोटे मोटे रोज़गार भी नहीं है और लोगों के पास पैसा भी नहीं है कि वो अपना खुद का रोज़गार ढूंढ लें। तो मुझे ऐसा लगता है कि इन इस लॉकडाउन की वजह से या कोरोना की वजह से जो बेरोज़गारी दर बढ़ी है, और सरकार को इस संबंध में सोचना चाहिए, बेरोज़गारी का समस्या का समाधान करना चाहिए, चाहे जो भी सरकार आए। और आने वाले समय में यही मुद्दा बनेगा कि इस जो जो बेरोज़गारी दर को कम करेगा, आने वाले समय में सबसे बड़ा मुद्दा यही बनना चाहिए मेरे समझ से।
तो आपको क्या लगता है कि 2022 विधानसभा जो चुनाव होगा उसमें कुछ बदलाव दिखाई देगा आपको?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि बदलाव दिखाई देना चाहिए, क्योंकि कोरोना वाली जो समस्या है, ये जो सम, इस समस्या की वजह से लोग चाहेंगे कि बदलाव हो। और मुझे ऐसा लगता है कि जो पार्टियां हैं वो अपने अपने स्तर पे काम कर रही हैं।
और आ, लोगों को जो है विचारों में परिवर्तन आ रहा है कि किसे चुनाव चुनाव किया जाए जिससे हमारी समस्या को समाधान हो। लोग सोच
तो अभी अभी यहाँ से पांच बार विधायक रह चुके हैं mukhtar_ansari जी, बसपा से उनको इस बार टिकट नहीं मिल रहा है, तो अ, अभी दूसरे किसी को मायावती जी ने जो टिकट दिया है तो वो सही है? अ, फिर से अ, mukhtar_ansari आएंगे, किसी भी पार्टी से चुनाव लड़ेंगे तो आ सकते हैं कि नहीं?
आ, मुझे ऐसा लगता है कि मायावती की जो ये रणनीति है आ, मुझे उसमें परिवर्तन परिवर्तन करना चाहिए। मेरा ये मैं इस बात का समर्थन करता हूँ कि उनको इस विचार पर सोचना चाहिए, क्योंकि mukhtar_ansari का जनाधार है यहाँ पे, वो यहाँ पे गरीबों के मसीहा हैं, लेकिन हाँ वे बीच में नहीं रहते हैं। ये मेरी एक बड़ी आलोचना है कि वो लोगों के बीच में नहीं रहते हैं, लेकिन हाँ उनके प्रति लोगों का रुझान है। और आ,
नहीं तो इसीलिए तो उन्होंने कहा है कि ये अ, हम हमारी जो पार्टी है बसपा सुप्रीमो मायावती जी जो हैं वो बोली हैं कि हमारी जो पार्टी है गुंडे बदमाशों को टिकट नहीं देंगी, इसलिए mukhtar_ansari का यही बोल के टिकट काट दिया गया।
आ, देखिए पार्टियों के अपने अपने मत होते हैं, अपने अपने विचार होते हैं और अपने अपने स्वार्थ होते हैं। तो उनके मत के अनुसार तो उनको ये लगता है, लेकिन हम लोगों के क्षेत्र वाइज अगर बात किया जाए तो हमारे अनुसार तो आज भी जो है जब पांच बार mukhtar_ansari बने हैं विधायक तो कुछ न कुछ लोगों ने सोचा होगा भाई उनके प्रति यहाँ जो है अलग दृश्य है और छवि उनकी अलग है, मायावती के मन में उनके प्रति अलग छवि है। मैं ये देखता हूँ यहाँ पे कि छवि अलग अलग है, उनका जनाधार ज़्यादा है यहाँ पे।
मतलब कि आ, वो किसी भी आ, किसी भी विधायक को उतारेंगे मैदान में आ, Mau विधानसभा क्षेत्र से तो उसके जीतने की आशंका ज़्यादा है।
हाँ ये तो है, ये है कि जीतने की आशंका ज़्यादा है। बहुत ही व्यापक परिवर्तन हुआ है कोविड के कारण। दो, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस में लॉकडाउन और कोविड के कारण लोगों की सोच बदली है, लोगों के विचारों में परिवर्तन आया है और आने वाले समय में ये दिखेगा, ये परिवर्तन दिखेगा। लोग जो है अब जो है अपने आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति, राजनीतिक स्थिति के बारे में सोचे हैं, घर में बैठ के सोचे हैं। जब कैद हुए हैं घर में तो उन्होंने उन्होंने अपनी समस्याओं को आ, सामने रखा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में बहुत परिवर्तन होगा, व्यापक परिवर्तन होगा।
जब जब चुनाव आता है विकास की बात होती है, बहुत सी पार्टियां आती है वादे और इरादे लेकर, लेकिन अ, अब आने वाला जो विधानसभा चुनाव है 2022 में क्या बदलाव होगा वो आपके सामने होगा।